हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल प्रतक क्लासेस में। तो गाइस, इस क्लास के अंदर हम बात करने वाले हैं जीव विज्ञान biology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो आपकी प्रीवियस एग्जाम के अंदर पूछे गए थे और आपकी आने वाले एग्जाम के अंदर डेफिनेटली पूछे जाएंगे। गाइस, हमने सेट छह तक कंप्लीट कर लिया इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के माध्यम से। आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करेंगे सेट सात के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ओके, टोटल कितने क्वेश्चन होंगे biology के? टोटल हो गए पांच सौ क्वेश्चन। तो चलिए चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट है विटामिन की खोज किसने की थी? विटामिन की जो खोज की गई थी वो फंक ने की थी। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, आयोडीन टेस्ट का प्रयोग किसकी उपस्थिति जांचने के लिए होता है? जो हम कहते हैं आयोडीन का टेस्ट, वो किसकी उपस्थिति जांचने के लिए किया जाता है? यह किया जाता है कार्बोहाइड्रेट की उपस्थिति जांचने के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, आमाशय में भोजन कितने समय तक रहता है? जो हमारे शरीर के अंदर जो आमाशय होता है उसके अंदर जो अपन भोजन खाते हैं वो कितने समय तक रहता है? ये रहता है तीन घंटे तक। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। गाइस, जितने भी क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जो आपकी आने वाली एग्जाम है एनटीपीसी सीबीटी टू हो गई, group d की एग्जाम होगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इन दोनों एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है थायरोक्सिन की कमी से होने वाला रोग है। थायरोक्सिन की कमी से क्या होता है? घेंगा रोग हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है प्रथम कोशिका की उत्पत्ति किस स्थान पर हुई? तो सबसे पहले कोशिका थी उसकी जो उत्पत्ति हुई थी वो किस स्थान पर हुई थी? वो हुई थी पानी के अंदर, जल के अंदर। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, रक्त होता है, बात की गई है ब्लड के बारे में, ठीक है, वो किस प्रकार से होता है? मीन्स की जो खट्टा होता है, मीठा होता है, रक्त का जो होता है स्वाद के बारे में पूछा गया है। तो गाइस जो रक्त होता है होता है क्षारीय प्रकृति का, बेस होता है। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं पीएच स्केल के बारे में, जिसके अंदर जीरो से सात तक तो क्या होता है, अम्लीय होता है, और सात से चौदह तक क्या होता है, क्षारीय होता है। ये तो हो गया क्षारीय जिसको बोलते हैं बेस, ये हो गया अम्ल एसिड। तो रक्त होता है वो होता है क्षारीय प्रकृति का।
साथ ही साथ गाइस अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन का जो बटन आपको दिखाई दे रहा है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, आप कमेंट कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो टेलीग्राम पर एक चैनल हमारा, उसको ज्वाइन करें, वहां पे आपको सभी प्रकार की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कोशिका का शक्तिग्रह है। कोशिका का जो शक्तिग्रह है वो है माइटोकॉन्ड्रिया। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला कि एंटीबॉडी का अभाव होता है, कौन से ब्लड ग्रुप के अंदर एंटीबॉडी का अभाव होता है? यह होता है रुधिर वर्ग एबी के अंदर। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। गाइस ब्लड ग्रुप के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ब्लड ग्रुप के ऊपर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उसका सेट जरूर लेके आएंगे जल्दी, तो उसको जरूर देखना। अगला क्वेश्चन की हृदय की स्पंदन की जांच करने की प्रक्रिया कही जाती है। उस जांच करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? उस जांच करने की प्रक्रिया को कहते हैं ईसीजी। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। साथ ही साथ गाइस आप डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और ईसीजी की जो फुल फॉर्म होती है उसका आंसर कमेंट में करें कि इन तीनों की फुल फॉर्म क्या होती है। अगला कि कोशिका द्रव्य में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है, कार्बोहाइड्रेट की जो मात्रा होती है वो कितने प्रतिशत होती है? तो ये होती है एक प्रतिशत। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, एबीज वर्ग का जंतु है। एबीज वर्ग के जंतु के बारे में बात की गई तो गाइस ये है उल्लू। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, ट्रिप्नोसोमा से होने वाला रोग है, डिजीज के बारे में पूछा गया है। ट्रिप्नोसोमा से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी होता है, वर्णांधता होता है, निद्रा या भूख नहीं लगना। तो ये होता है निद्रा रोग, किससे? ट्रिप्नोसोमा से। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। बेरी बेरी, इसके बारे में आप मेरे को कमेंट करके बताएंगे बेरी बेरी रोग। अगला क्वेश्चन कि टुंडू रोग पाया जाता है, किसके अंदर पाया जाता है? आलू में, गाजर में, बाजरे में या गेहूं में? तो गाइस टुंडू रोग पाया जाता है गेहूं के अंदर। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला पूछा विटामिन से, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, इसके केमिकल नेम के बारे में पूछा गया है। तो गाइस जितने भी विटामिन है ठीक है, इनके जो रासायनिक नाम है, केमिकल नाम है, उनको अच्छे से याद कर ले। एग्जाम के अंदर एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो विटामिन ए का जो केमिकल नाम है, रासायनिक नाम है, वो है रेटिनोल। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए कि टिटनेस के लिए टीका है, टिटनेस के लिए कौन सा टीका है? तो टिटनेस के लिए DPT, diphtheria pertussis tetanus. Option number C अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। और एड्स जांच के लिए, एड्स जांच के लिए एलिसा टेस्ट करवाया जाता है। अगला क्वेश्चन की ऊंट के कुबड़ का निर्माण किस ऊतक से होता है? ऊंट आपने देखा होगा, जिसको जिसको क्या बोलते हैं, जहाज भी कहा जाता है, रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। उसके जो कुबड़ का निर्माण है वो किस ऊतक से होता है? ये होता है वसामय ऊतक से। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, किडनी में पथरी बनने का कारण है। किडनी के अंदर जो पथरी बनती है वो किस वजह से बनती है, किस कारण से बनती है? तो वो बनती है ऑक्सीलेट्स की वजह से। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ऑक्सीलेट्स की वजह से हमारी जो किडनी होती है उसके अंदर पथरी बन जाती है। अगला क्वेश्चन है, मानव में अंडे का निषेचन का, सॉरी मानव में अंडे का निषेचन कहां होता है? फेलोपियन ट्यूब में। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला है, मानव नेत्र में लेंस होता है, किस प्रकार का लेंस होता है? कॉन्वेक्स होता है, कॉनकेव होता है, स्फेरिकल होता है, किस प्रकार का लेंस नेत्र में होता है? तो वो होता है उभय उत्तलीय। ऑप्शन नंबर ए अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है, दांतों का इनेमल बनाने में सहायक खनिज है, उस खनिज का क्या नाम है? उसका नाम है फ्लोरीन। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, जनन अंगों के सभी ढंग से कार्य करने में मदद हेतु आवश्यक तत्व है, उस एलिमेंट का क्या नाम है जो हमारे सभी अंगों को सही ढंग से कार्य करने में मदद करता है? सोडियम, अमोनिया, फ्लोरीन, मैंगनीज। तो उस एलिमेंट, उस तत्व का नाम है मैंगनीज। ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है, दलहन के जड़ में पाया जाने वाला जीवाणु है, उस जीवाणु का क्या नाम है जो दलहन के जड़ में पाया जाता है? उस जीवाणु का नाम है राइजोबियम। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है छुई मुई पादप के पर्ण स्पर्श से बंद होने एवं खुलने की गति को कहते हैं, उसको हम कहते हैं कंपानुचुनी, कंपानुकुचनी। ऑप्शन नंबर डी अपना क्या होगा, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन होता है। जो पादप होते हैं उनके अंदर जो जल का और खनिज लवणों का जो संचालन होता है वो किस प्रकार से होता है, किस तरह से होता है? तो वो होता है जाइलम के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं हम अपने अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। अगला कि दूध के प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है, उस एंजाइम का क्या नाम है? तो उस एंजाइम का नाम है रेनिन। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से वयस्कों में होने वाला रोग है। विटामिन डी आपको पता है किससे प्राप्त होता है? नेचुरली बात करूं तो सूर्य से भी प्राप्त होता है विटामिन डी, जो हमारी बॉडी के लिए, हमारे शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग? विटामिन डी की कमी से वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। और गाइस जितने भी विटामिन है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधे के विभिन्न अंगों में पहुंचता है, किसके द्वारा? फ्लोएम के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना, सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर नापी जाती है उस यंत्र को क्या कहा जाता है, उसका क्या नाम है? तो वो है ऑक्सीजनोमीटर। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है पेनिसिलिन क्या है? पेनिसिलिन के बारे में पूछा है। गाइस जितने भी क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो पेनिसिलिन क्या है? एंटीबायोटिक है। ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं हम अपने अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक पदार्थ है, उसका क्या नाम है? नाइट्रोजन है, अमोनिया है, यूरिया है या फिर फ्लोरीन? तो उसका नाम है यूरिया। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है?
इकतीस जोड़ी निकलती है। ऑप्शन नंबर ए अपना सही आंसर हो गया। 46 क्या होते हैं? गुणसूत्र होते हैं, ध्यान रखना। पेड़ की मैं बात करूं तो तेईस में। अगला है कि पौधे का प्रजनन अंग होता है, तना होता है, फूल, पत्तियां या किसी प्रकार से नहीं होता है। पौधे के प्रजनन अंग के बारे में पूछा गया है, तो ये होता है फूल के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला है कोबाल्ट पाया जाता है, कोबाल्ट के बारे में पूछा है, तो कोबाल्ट पाया जाता है विटामिन बी ट्वेल्व के अंदर। ऑप्शन नंबर सी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। साथ ही साथ गाइस आप विटामिन बी ट्वेल्व का जो केमिकल नेम है, रासायनिक नाम है, क्या नाम है, कमेंट में जरूर आंसर करेंगे। अगला कि फूलों का अध्ययन क्या कहलाता है? फूलों का जो अध्ययन कहलाता है उसको बोलते हैं एंथोलॉजी। ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव मस्तिष्क तथा सिर का अध्ययन से संबंधित शाखा है। मानव मस्तिष्क तथा सिर का अध्ययन से संबंधित शाखा है, उस शाखा का क्या नाम है? उस शाखा का नाम है फ्रेनोलॉजी। ऑप्शन नंबर बी अपना क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, तो गाइस ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपकी एग्जाम के अंदर पूछी जाएंगी। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर गाइस आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन का जो बटन है उसको जरूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एंड धमाकेदार क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.